हेलो गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। ipl 2024 के लिए सभी फ्रेंचाइजी टीमों ने अपनी अपनी रिलीज़ और रिटेन लिस्ट जारी कर दी है। RCB टीम ने यहां पर बड़ा ट्विस्ट दिखाया है, जहां पर भाइयों RCB ने Josh Hazelwood को ipl 2024 के ऑक्शन से पहले ऑफिशियली रिलीज़ कर दिया है। ये बहुत ही बड़ा और चौंकाने वाला फैसला रहा, जिसके ऊपर सारे ही फैंस थोड़े से टेंशन में भी हैं और थोड़े से गुस्से में भी हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं Josh Hazelwood जिस तरह के गेंदबाज हैं, जिस तरह का उनका हालिया फॉर्म है, उसे देखते हुए RCB टीम को हेजलवुड को कम से कम रिटेन करना चाहिए था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर फ़ायदा बहुत हुआ RCB टीम को, जहाँ पर सबसे ज़्यादा Purse मनी लेकर जाने वाले हैं ऑक्शन में। और क्या है इनकी रिटेन और रिलीज लिस्ट, फाइनल लिस्ट क्या आई है, सारी जानकारी आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूं। तो भाइयों यार वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पर नए आए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके Bell Icon को भी दबा कर रख लीजिए, ताकि ऐसे ही RCB टीम से जुड़ी आपको हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट लगातार मिलती रहे। वहीं दोस्तों ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, यहाँ पर ही RCB टीम की हर एक अपडेट सबसे पहले मिलती रहती है। तो भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाओ लिंक पर क्लिक करो, ज्वाइन करके रख लो, ताकि आपको भी RCB टीम से जुड़ी हर एक न्यूज़ सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और डायरेक्ट बात करते हैं हम RCB टीम के सबसे पहले रिलीज्ड प्लेयर्स लिस्ट की, यानी कि कौन-कौन से प्लेयर्स को RCB टीम 2024 के लिए बाहर कर दिया है mini auction के लिए। तो भाई यहाँ पर RCB टीम ने Wanindu hasaranga, Harshal Patel, Josh Hazlewood, Finn Allen, Mitchell Bracewell, David Willey, Wayne Parnell, Sonu Yadav, Avinash Singh, Siddharth Kaul और केदार जाधव, इन सारे ही खिलाड़ियों को RCB टीम ने रिलीज़ कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों एक बड़ा चौंकाने वाला फैसला ये रहा कि RCB टीम ने कहीं ना कहीं दिनेश कार्तिक को रिटेन किया है। कार्तिक का फॉर्म बेहद ख़राब रहा था 2023 के आईपीएल में, अच्छी फिनिशिंग टच देने में नाकामयाब रहे थे, जिसके बावजूद भी RCB टीम ने उन पर भरोसा दिखाया है और ipl 2024 के लिए अपने स्क्वाड में बनाए रखा है, रिटेन कर लिया है। तो भाई दो बेहद ही बड़े फैसले लिए RCB टीम ने, जहां पर पहले तो हेजलवुड को रिलीज़ किया, इसके बाद दिनेश कार्तिक को रिटेन किया। आने वाले टाइम पे आपको दोस्तों mini auction में RCB टीम कौन-कौन से प्लेयर्स को टारगेट करने वाली है, इससे रिलेटेड सारी वीडियोस मिलती रहेगी। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियोस को लगातार शेयर करते रहो। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।